बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, मैं आचार्य विनोद भारद्वाज आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आज हम जानकारी देंगे अस्थाई लक्ष्मी की प्राप्ति कैसे हो, किस तरह से आप अपने घर में माता लक्ष्मी का अस्थाई निवास बना सकते हैं। इसके लिए एक छोटा सा उपाय आपके घर में माता लक्ष्मी का वास कराएगा। यदि हमारी बातों पे, हमारे शास्त्रों की बातों पे विश्वास है तभी इस कार्यक्रम को देखिएगा, अन्यथा कार्यक्रम को मत देखिएगा। लेकिन इस कार्यक्रम के बारे में खास जानकारी दूं इसके पहले हम आपको जानकारी देते हैं। यदि आप जन्म कुंडली के माध्यम से अपने विघ्नों को चिन्हित करके दूर कराना चाहते हैं, वर्षफल चार्ट लेके अपने साल के विघ्नों को दूर कराना चाहते हैं, अपने वास्तु के बारे में कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं या तंत्र टोटकों से अपने जीवन के विघ्न बाधाओं को दूर करके अपने कार्यों को सिद्ध कराना चाहते हैं, तो आप जाइए www.astrotak.com पे विनोद भारद्वाज प्रोफाइल को सेलेक्ट करिए और हमारे पास अपने प्रश्नों को भेज दीजिए। हम एक सुंदर से उपाय के माध्यम से आपकी विघ्न बाधाओं को दूर कराने का प्रयास करेंगे। यदि आप फ़ोन पे बात करना चाहते हैं तो सादर आमंत्रित हैं। अब बात करते हैं आर्थिक उन्नति की। देखिए, आर्थिक उन्नति हर व्यक्ति चाहता है। कौन नहीं चाहता कि हमारे जीवन में माता लक्ष्मी का वास हो, माता लक्ष्मी हमारे जीवन में हर प्रकार से खुशियां दे। तो आज हम इस कार्यक्रम के माध्यम से जानकारी देंगे कि एक टोटका, एक उपाय माता लक्ष्मी की अस्थाई निवास आपके घर में कर देगा। देखिए, तुलसी का वृक्ष हर व्यक्ति के घर में होता है। ऐसा माना जाता है कि तुलसी का वृक्ष जिस घर में हो उस घर में नारायण का और भगवती लक्ष्मी का वास होता है। तुलसी को जल दे करके हम महापुण्य के अधिकारी बनते हैं। तुलसी को दीपक जला करके हम घर के रोगों को दूर करते हैं। tulsi ki pooja को संपन्न करके पुण्यवान बनते हैं। तुलसी और शालिग्राम का विवाह करा करके हम मांगलिक उत्सव की कामना करते हैं कि हमारे भी घर में विवाह आदि संपन्न हो, खूब मंगल हो। लेकिन तुलसी के पेड़ में ही आप हर गुरुवार को थोड़ा सा कच्चा दूध, पका कि नहीं, कच्चा दूध थोड़ा सा 100 ग्राम, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, 100 ग्राम से कम ही हो, आप तुलसी माता को प्रातःकाल अर्पण करके नहा धो करके अर्पण करें और फिर तुलसी को दूध चढ़ाने के बाद जल चढ़ाएं और एक आप घी का दीपक हर गुरुवार को यह कार्य करना शुरू कर दें। आपको पता ही नहीं चलेगा कि माता लक्ष्मी की कृपा कब हो गई। आपको पता तब चलेगा जब आपके परिवार के लोग आर्थिक उन्नति को प्राप्त करेंगे। जिस जहाँ भी नौकरी कर रहे हैं वहाँ प्रोन्नत हो जाएगी, आपके बाल बच्चे आर्थिक उन्नति की ओर अग्रसर हो जाएंगे। खूब मन को प्रसन्नता होगी। माता लक्ष्मी, माता तुलसी, भगवान नारायण आपके परिवार की रक्षा करें, आपके परिवार को महा आशीर्वाद दिलाएं। इसी के साथ इस कार्यक्रम को यहाँ संपन्न करता हूँ, लेकिन हमारे YouTube channel को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और एक शेयर तो बनता ही है अगर कार्यक्रम अच्छा लगा है तो। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।